कैसे हो मेरे होटल वाले दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। आज हम एक टॉपिक ले रहे हैं पोताज। पोताज क्या होता है आप लोगों को नया कुछ सुनने को मिल गया होगा। तो पोताज हमारा होता है फ्रेंच कुजीन का या Continental Cuisine का सेकंड कोर्स, जो कि हमारे सत्रह कोर्सेज होते हैं उसका ये सेकंड कोर्स होता है। अब पोताज के अंदर आता क्या है? पोताज के अंदर आते हैं आपके सूप। जी हाँ, तो हम आज बात करेंगे सूप के बारे में और इस पोताज शब्द को आप किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए, जो भी वीडियो को पहली बार देख रहा है प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर देना, लाल वाला बटन दबा देना। साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके व्हाट्सएप पे डायरेक्ट वीडियो दूं तो आप मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है वहां पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मुझे हाई या हेलो लिख के भेज दीजिए, मैं आपको अपनी ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड कर लूँगा। पर आपको भी मेरा नंबर ऐड करना पड़ेगा, तभी आपके पास मैसेज आएंगे। तो चलिए, अब जो ये पोताज है ये किन किन सूपों में हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। मैं बोलता हूँ कि मुझे एक कॉन्टिनेंटल मेन्यू आप बना के दे दीजिए, और आप एक मेन्यू बनाते हैं जिसमें कि आप सूप लिख देते हैं पोताज हॉट एंड सार, तो जो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। सबसे पहले चाइनीज़ आपका नहीं आएगा कौन आपके फ्रेंच कुजीन में। दूसरा, आप चाइनीज़ सूप के आगे पोताज सूप पोताज नहीं लगा सकते। आप सिर्फ दो प्रकार के सूप के आगे अपना पोताज लगा सकते हैं या इस कोर्स के अंदर सर्व कर सकते हैं। वो है आपका थिन सूप और थिक सूप। थिन सूप से मेरा मतलब वो पतले सूप है, जैसे कि कॉन्जुमे जो पास्ड अनपास्ड होते हैं, हमारे कॉन्जुमे हो गया जिसके हम लोग डिफरेंट गार्निशेस के साथ उनके नाम बदल जाते हैं, या हमारे अनपास्ड ब्रॉथ हो गए जैसे कि हमारा स्कॉच ब्रॉथ हो गया, बुलिया बेस हो गया, इस तरीके के सूप। दूसरा हमारे थिक सूप जो कि गाढ़े सूप होते हैं, जैसे कि हमारे cream of tomato, cream of leek, हमारे पटैटो, हमारे चाउडर्स हो गए, हमारे इस प्रकार के सूप जो कि थिन, थिक, कोल्ड, कोल्ड और इंटरनेशनल। इंटरनेशनल में भी आपके सिर्फ वही सूप आएंगे जो कि हमारी फ्रेंच कुजीन के अंदर या जो हमारे कॉन्टिनेंटल कंट्रीज़ हैं उनके अंदर हम लोग सर्व कर रहे हैं। तो इस बात का आपको ध्यान ज़रूर रखना है। आपको जब भी एक मेन्यू बनाना है, फ्रेंच मेन्यू, Continental Menu, बारह कोर्स का, सत्रह कोर्स का, चार कोर्स का, तो आप अगर आप उसके आगे potage cream and leek soup use कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं। कहीं आप लिख दीजिए पोताज हॉट एंड सार, तो वो बिल्कुल ही गलत है। तो चलिए वीडियो को यहीं एंड करेंगे, और अगर आपके पास कोई और क्वेरी है, कोई और क्वेश्चन है तो मुझे आप नीचे नीचे comment में लिख के बता सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।